सब्सक्राइब कीजिए student point academy channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello students, welcomes you. Students, today we are going to learn a very great story of a noble stag. आज हम किसी नोबल स्टैग की एक बहुत बढ़िया स्टोरी सुनने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं इस लेसन में। आपको पता है नोबल स्टैग, इस लेसन में जो स्टैग है, ओके, स्टैग मीन्स क्या होता है? स्टैग मीन्स होता है डियर या हिरण। ओके, डियर english में, हिंदी में उसे हम हिरण कहते हैं। हिरण आपको पता है स्टैग। और स्टैग को नोबल क्यों कहा गया है? एक ऐसा स्टैग, एक ऐसा व्यक्ति जो ईमानदार है, ओके, जिसकी सोच अच्छी है, ऐसा व्यक्ति उसे नोबल कहा जाता है। तो जैसे मान लीजिए कि ये जो हिरण है वो ईमानदार है, ऑनेस्ट है, और इसलिए उसे, उसे जो है नोबल नाम दिया गया, the noble stag. आइए अब इसे नोबल स्टैग क्यों कहा गया है, क्यों इस स्टोरी का नाम जो है वो सिर्फ स्टैग ना होते हुए द स्टैग या द डियर ना होते हुए, ओनली द स्टैग ना होते हुए इस स्टोरी का नाम the noble stag क्यों है, उस स्टैग के आगे नोबल क्यों लगा है, यही इस पूरी स्टोरी के एंडिंग में आपको मिलेगा। मतलब इस स्टोरी को आपको पूरा सुनना है तभी आपको समझ में आएगा। और इस स्टोरी को पूरा देखिए, पूरा सुनिए, पूरा पढ़िए इस लेसन को, क्योंकि ये बहुत ही मजेदार और बहुत अच्छी स्टोरी। जिस तरह से दादी नानी आपको कहानी सुनाती, कहानी सुनाना सबको पसंद होता है, सबको सुनना पसंद होता है, उसी तरह से एक कहानी है जो आपको मैं सुनाऊंगा। तो आइए फटाफट समझते हुए इसे पढ़ते हैं। Okay, so as we all know, the king Brahmadatta of Banaras was extremely fond of hunting. आपको पता है कि बनारस ये जो शहर है वहां पर एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था ब्रह्मदत्ता। और ब्रह्मदत्ता ये राजा, इन्हें fond of hunting, fond of hunting मतलब फॉन्ड यानी पसंद होना, मतलब उन्हें शिकार करना बहुत पसंद था। जंगल में जाकर प्राणियों को मारना, एनिमल को इंद्रधनुष से मारना, बो से मारना, शिकार करना उन्हें बहुत पसंद था। Okay, luckily for him on the outskirt of the city was huge forest filled with deer. अब उन्हें शिकार करना भी बहुत पसंद था और उनके लिए एक बात बहुत अच्छी थी कि उनका पसंदीदा काम था शिकार करना, और उनके सिटी के बाहर means outskirt, outskirt of the city मतलब शहर के बाहर, आउटस्कर्ट मतलब outer part of the city, शहर के बाहर वाला भाग। तो आउटस्कर्ट का मीनिंग आप क्या लिखेंगे? शहर के बाहर, okay, outside of the city. तो शहर के बाहर एक जंगल था और उस जंगल में वो अक्सर जाकर शिकार किया करते थे। Among them there was mighty stag, और वहां पर बहुत सारे हिरण हुआ करते थे, स्टैग हुआ करते थे। उन हिरन के बीच में एक हिरन और होता था जो माइटी था, माइटी स्टैग था। और वो जो स्टैग था वो कैसा था? माइटी था। माइटी मतलब पावरफुल, शक्तिशाली, ताकतवर।
चालाक, एक माइटी मतलब एक चमत्कारिक हिरन वहां पे था। ओके, एक माइटी स्टैग था। अब उस माइटी, उसे माइटी स्टैग इसलिए कहा गया क्योंकि वो जो हिरण था वो बहुत ही पावरफुल था। तो माइटी के लिए आप क्या वर्ड लिखेंगे? पावरफुल। वन फाइन डे, एक बहुत अच्छा दिन था। The king had gone hunting with his courtiers. He told his courtiers, if you allow even a single deer to escape, I will punish you severely. तो एक दिन आया, एक अच्छा दिन देखकर राजा ने सोचा कि आज उसे शिकार करने के लिए जाना चाहिए। तो वो अपने कॉर्टियर के साथ शिकार करने चला गया। कॉर्टियर मतलब आप ऐसा मान लीजिए या तो उसके सैनिक या फिर राजा के दरबार में काम करने वाले लोग। तो वो अपने लोगों के साथ, अपने कॉर्टियर के साथ शिकार पर चला गया और उसने कहा कि अपने कॉर्टियर्स को बहुत ही ऑर्डरली देते हुए कहा कि अगर तुमने किसी भी हिरन को अगर यहां से भागने दिया तो मैं तुम्हें बहुत बुरी तरह से पनिश करूंगा, मतलब मैं तुम्हें पनिशमेंट करूंगा, मतलब जो भी हिरन दिखा उसके एस्केप नहीं होने देना है, उसको हंट करना, उसका शिकार करना है। अगर वो शिकार चला गया, तुमने अगर उसे मिस कर दिया तो आपको पनिशमेंट मिलेगी। So the courtier found a tight circle formed. So the courtier formed a tight circle which no deer could escape. अब कोर्टियर्स ने क्या किया कि यहां पर मान लीजिए बहुत सारे पेड़ है, जैसे ये बहुत सारे पेड़ है, ओके, क्योंकि ये क्या है, जंगल है, तो जंगल के अंदर बहुत सारे पेड़ है। इन पेड़ों के आसपास कोर्टियर ने घेरा बनाया, मतलब एक दूसरे का हाथ पकड़ के उन्होंने क्या कर दिया, एक घेरा बनाया, एक ओके, और इस घेरे में एक ही रास्ता था जहां से हिरन भाग सकता था। ओके, मतलब मान लीजिए ऐसा गोल सर्कल उन्होंने बनाया, ओके, ऐसा गोल सर्कल बनाया और गोल सर्कल के बाद यहाँ पर एक छोटा सा रास्ता रख दिया जहां से हिरन जो है वो इनमें से किसी भी जगह से स्टैग नहीं भाग पाता। अगर यहाँ पे अगर कोई स्टैग छुपा है तो उसे भागने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है, यही रास्ता उसके लिए छोड़ा गया था। ओके, समझ में आ रहा है आपको? सो, अब देखिए क्या हुआ। Then they began to beat their stick on the ground to frighten the deer hiding in the bushes and make them run. तो फिर उन्होंने, उन सैनिकों ने क्या किया, उन कोर्टियर्स ने क्या किया, अपने स्टिक को, अपनी लाठी को जमीन पर वो धड़ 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 पटकने लगे, जोर जोर से पटकने लगे। उन जोर जोर से बीटिंग की आवाज होने लगी, बीटना मतलब पटकना, वो जोर जोर से बीट करने लगे, जमीन पर अपनी लाठी मारने लगे। इसके मारने से एक बड़ी सी आवाज होने लगी। उस आवाज को सुनकर वहां के जो हिरण थे, छुपे हुए जो स्टैग थे, वो डर गए और वहां से वो भागने शुरू हो गए। Then began to beat their stick ground, frighten the deer hiding in the bushes and make them run. मतलब उन्होंने इसलिए उस लकड़ी को वहां पर बजाया ताकि उसकी आवाज से डरकर हिरन वहां से, मतलब फ्रिटेंड होना मतलब डरना, कौन डरेगा, हिरन, तो हिरन वहां से डरकर भाग जाए। Okay, the only way out of their circle was through small clearing where the king stood ready with his bow and arrow. अब राजा ने क्या किया था कि एक सर्कल बनाया था और एक ही रास्ता वहां पर खुला छोड़ा था। अगर यहां पर कोई स्टैग है तो वो स्टैग दौड़ के इसी रास्ते से बाहर जाएगा और इस रास्ते से बाहर किंग यहां खड़ा था। ओके, किस चीज के साथ खड़ा था? अपने धनुष बाण के साथ खड़ा था कि जब हिरन जैसे ही वो यहां से भागना शुरू कर देगा, यहां पर खड़ा राजा अपना एरो इसके ऊपर छोड़ेगा और उस तीर से उस हिरन को मार गिराएगा। इस तरह से वो प्लानिंग करके बैठा हुआ था। ओके, अब देखिए क्या हुआ। The courtier were beating their stick. अब कॉर्टियर जो है वो अपनी स्टिक जो है, स्टिक मतलब लकड़ी, वो लकड़ी को जोर जोर से क्या करने लगे, जमीन पर पटकने लगे, मारने लगे। अब देखिए आगे क्या होता है। अ स्टैग, उसके बाद courtier the stick on the ground and shouting were suddenly a stag jump out of the thicket. मतलब कि उस आवाज को सुनकर वहां से एक हिरन दौड़ता हुआ, कूदता हुआ उस घनी थिकेट से, मतलब थिकेट मतलब घना, मतलब घनी झाड़ियों से, जहां पर बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं ना, उसे घनी झाड़ियां कहते हैं, घनी झाड़ियों से कूदते कूदते एक हिरन बाहर निकल आया। The stag saw that the king was standing in the way. उस हिरन ने देखा कि राजा जो है वो उसके रास्ते में खड़ा है धनुष बाण लेके, अगर वो वहां से जाएगा तो राजा उसे मार देगा, उसे ये पता था। So he looked the king straight in the eye and made a dash towards the him. उसके बावजूद भी उस स्टैग ने राजा की ओर सीधा देखा, उसके आंखों में देखा और राजा की तरफ भागता हुआ, दौड़ता हुआ चले गया। मेड अ डैश टुवर्ड्स मतलब राजा की ओर, मेड अ डैश टुवर्ड्स मतलब सीधी दिशा में राजा की ओर उसने भागना शुरू कर दिया। The king was taken aback and shoot an arrow towards the stag hurriedly. अचानक से फिर क्या हो गया कि पूरा निशाना साधते हुए राजा ने उस हिरन के ऊपर अपना एरो छोड़ा। Of course it miss the mark but the stag rolled over. अब हुआ क्या कि राजा ने जो तीर चलाया वो चूक गया, निशाना चूक गया, पर जो हिरन था वो रोल्ड ओवर हो गया। रोल्ड ओवर होना मतलब मान लीजिए ये कोई तीर आ रहा हो, इस तीर के ऊपर से जंप करके ऐसे जमीन के ऊपर, मान लीजिए बच्चों ये जमीन है, तो हिरन क्या करेगा कि ये एक तीर आ रहा है तो इसके ऊपर से कुलांटी ऐसे गोल गोल घूमते हुए जमीन पर गोल गोल घूमते हुए यहाँ चलेगा और बाद में खड़ा होकर भाग जाएगा। ओके, तो ऐसा वो रोल्ड ओवर हुआ। अब इसके रोल ओवर होने से क्या हुआ देखिए, वो रोल्ड ओवर हुआ और थोड़ी देर वो हिरन जमीन पर पड़ा रहा। Now there is one thing that you must know about the stag, it excellent instinct and extremely good at dodging arrows. अब यहां पर देखिए क्या बात है, आपको इस हिरन के बारे में जानना बहुत जरूरी है। ये स्टैग है, ये कोई मामूली स्टैग नहीं था। इस स्टैग के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी था क्योंकि ये जो स्टैग था वो कैसा था, एक्सीलेंट मतलब बहुत ही चतुर, इंस्टिंक्ट मतलब होशियार, इंटेलिजेंट, और एक्सट्रीमली गुड और बहुत ही अच्छा। किस चीज के लिए, डॉडगिंग के लिए, डॉडगिंग द एरो मतलब ये ऐसा हिरन था, इस हिरन के ऊपर तुम कहीं से भी निशाना लगाओ, हिरन के पीछे से लगाओ, स्टैग के पीछे से लगाओ, उसके साइड से लगाओ, आजू से लगाओ, बाजू से लगाओ, उसके सामने से लगाओ। उसमें एक बहुत अच्छी आर्ट थी कि वो किसी भी एरो के निशाने को मात देके उसे चुका देता था और वहां से भाग जाता था। मतलब बहुत ही होशियार हिरन था वो। Whether shoot at from the back, front or even the top, if an arrow is amid its belly, it pretend to roll over and jump and run once danger has passed. चाहे उस हिरन को आप किधर से भी मारो, कहीं से भी निशाना लेके मारो, चाहे हिरन के ऊपर से मारो, उसके नीचे से मारो, आजू से बाजू से, आगे से या पीछे से, किसी भी डायरेक्शन से उस पर निशाना लगाओ, वो हिरन आपके निशाने को चुकाकर भाग जाएगा। इतना होशियार था। Okay, so when this stag rolled over, अब आते हैं उसी बात पर, जब स्टैग रोल ओवर हुआ, स्टैग जमीन पर ऐसे गुलाटियां खाते हुए गिर गया। ओके, रोल्ड ओवर हुआ, वो गिरा नहीं, वो रोल्ड ओवर हुआ। The king thought that his arrow has found its mark. उसको लगा कि मेरा निशाना सही जगह पर लग गया है और वो हिरन गिर गया है। He lowered his bow and began to walk towards the stag. उसने अपना धनुष्य बाण नीचे किया <coughs> और वो हिरन की ओर बढ़ने लगा। But the stag suddenly jump up and shoot past the man. पर अचानक क्या हुआ कि वो स्टैग अचानक खड़ा हो गया और वहां से शॉर्ट पास्ट हो गया। शॉर्ट पास्ट मतलब उस आ, राजा के पास से वो भागते हुए चला गया, मतलब वो बच निकला।
When courtier realized that king had been mistaken, then started to laugh. जब कॉर्टियर को पता चला, राजा के नौकरों को पता चला कि राजा ने, राजा का निशाना चूक गया है, तो वो सब लोग राजा पर हंसने लगे। अब देखो आगे क्या होता है। Now the king thought himself to be excellent marksman and could not bear the taunts of his man. अब राजा खुद को एक्सीलेंट मार्क्समैन समझता था। एक्सीलेंट मार्क्समैन, मार्क्समैन मतलब ऐसा आदमी जो परफेक्ट शूटर हो, मतलब निशाना लगाए और निशाना कभी ना चुके, ऐसा इंसान जिसका कभी निशाना नहीं चुकता उसे मार्क्समैन कहते हैं। तो राजा खुद को बहुत बड़ा मार्क्समैन समझता था और जब वो ऐसा खुद को समझता था पर गलती से उसका निशाना चूक गया या फिर उस स्टैग ने राजा का निशाना चुका दिया, तो इस बात पर जब सारे उसके कॉर्टियर्स हंसने लगे तो ये बात राजा के लिए नॉट बेयर थी, मतलब असहनीय थी। राजा इस बात को सहन नहीं कर पाया क्योंकि उसके आदमी उस पर हंस रहे थे, मतलब राजा पर टाउंटिंग कर रहे थे। ही ग्रैब्ड हिज स्वॉर्ड, राजा ने वो धनुष्य बाण तो छोड़ दिया था, उसने अपनी तलवार, स्वॉर्ड मतलब तलवार निकाला, and off into the forest in order to catch the stag, और उस हिरन को, स्टैग को पकड़ने के लिए अपनी तलवार लेकर उस हिरन का पीछा करने लगा। फिर क्या हुआ देखिए, he chased the stag for quite a while and covered a long distance. उसने उस हिरन का बहुत दूर तक पीछा किया और पीछा करते करते राजा काफी दूर निकल गया। देखिए इस तरह से हुआ था स्टोरी में, इस तरह से इन्होंने लाठियां ठोकी थी और देखिए जो हिरन था वो बाण को, जो एरो था, एरो के ऊपर से कूदते हुए रोल्ड ओवर होते हुए वहां से वो चला गया था। ओके, राजा का निशाना चूक गया था। अब देखिए राजा उसके पीछे पीछे गया उसे मारने के लिए अपनी तलवार लेकर, स्वॉर्ड लेकर। फिर आगे क्या हुआ students, the stag come upon a hole in the ground that was covered by rotting tree and filled with slime. तो जो अब स्टैग जो था वो दौड़ते दौड़ते एक बड़े से गड्ढे के पास आ गया। होल मतलब गड्ढा, एक बड़े से गड्ढे के पास आ गया और वो गड्ढा जो था पेड़ों की सूखी पत्तियों से, रोटिंग ट्री, रोटिंग ट्री मतलब पेड़ों, सूखे पेड़ों से और सूखी पत्तियों से, सड़े पत्ते और पेड़ों से, लकड़ियों से वो गड्ढा ढका हुआ था। ओके, और साथ में फील्ड विथ स्लाइम, और स्लाइम से ढका हुआ था। स्लाइम से मतलब ऐसा लिक्विड जो आपको पसंद नहीं हो, जिसे हम कहेंगे कीचड़ या दलदल, तो वो दलदल से भरा हुआ था, मतलब एक तरह का दलदल ही था वो।
From a distance it could smell a dirty water and so was careful not to run over it. अब हिरन जो था इस गड्ढे के पास, ये जो था एक गड्ढा कीचड़ से भरा हुआ था, हिरन दौड़ते दौड़ते इस गड्ढे के पास आया। इस गड्ढे में जो गंदा पानी था इसकी स्मेल जो है, इसकी स्मेल हिरन तक गई और हिरन को समझ गया कि आगे जो है कीचड़ है, दलदल है, वो सूंघते हुए यहाँ से बाहर भाग गया। पर आगे क्या हुआ, राजा जो था इस हिरन के पीछे पीछे भाग रहा था। Okay, but the king could not sense the pit and fell right into it. पर राजा को इस गंदे पानी की खुशबू नहीं आई और राजा दौड़ते दौड़ते सीधा इस गड्ढे में चला गया और इस गड्ढे में जाकर वो फंस गया। ओके, यहाँ पे कीचड़ था, कीचड़ में राजा फंस गया। अब क्या हुआ, सो देखिए, so after a while the stag realized that he was not being followed any longer. कुछ देर के बाद उस हिरण को समझ में आया, अरे मेरा पीछा तो कोई नहीं कर रहा है, फिर राजा कहाँ गया होगा। तो he understood that the king had perhaps fallen into the pit. तो जो हिरण था, जो स्टैग था, स्टैग समझ गया बच्चों, उससे समझ में आ गया कि जो राजा है वो जरूर उसी पीट में, उसी दलदल में, उसी गड्ढे में गिर गया होगा जिस गड्ढे को मैंने चतुरी से, मतलब चालाकी से पास कर लिया। So the stag went back to the pit and saw the king struggling for his life. अब देखिए, जो राजा उस हिरन को मारने के लिए उसके पीछे अपनी तलवार लेके भाग रहा था, उस राजा को देखने के लिए वो हिरन वापस गया उस गड्ढे में। उसने देखा कि राजा दलदल में फंसा हुआ है और खुद की जान बचाने के लिए कोशिश कर रहा है, स्ट्रगलिंग कर रहा है कि वो कैसे वहाँ से बाहर आए। The stag felt very sorry for the king. जिस राजा ने उस किंग को मारने के लिए तलवार लेके उसके पीछे दौड़ रहा था, वो हिरन बेचारा राजा के लिए बहुत दुखी था कि ये बेचारा आदमी इस दलदल में फंस गया है। He decide to save the king's life even though the king was following him with intention to kill him. अब राजा जो था वो किस इंटेंशन से, किस सोच से, किस प्लानिंग से हिरन के पीछे दौड़ रहा था? राजा हिरन को जान से मारने के लिए उसके पीछे दौड़ रहा था। फिर भी उस हिरन ने सोचा कि मैं इस किंग की जान बचाऊँगा। फिर देखो आगे क्या हुआ। The stag told the king not to worry and to be brave for while longer. तो उस हिरन ने कहा राजा से, चिंता मत करो राजन, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम ब्रेव हो, बहादुर हो, तुम जरूर बाहर आओगे। He then catch a huge rock with his hind legs and lower himself into the pit. अब हिरन ने क्या किया, हिरन के चार पैर होते, दो पैर आगे के, दो पैर पीछे के, सामने वाले पैरों को फोर लेग कहते हैं, पीछे वाले पैरों को हाइंड लेग कहते हैं। तो हिरन ने अपने पीछे वाले पैरों से बड़े से पत्थर को पकड़ लिया और अपनी बॉडी को उस कीचड़ के अंदर डाल दिया और अपनी गर्दन जो थी वो राजा के तक लेकर गया। राजा ने उसकी गर्दन को पकड़ लिया और हिरन ने उस राजा को दलदल से बाहर निकाला। The king caught hold of his neck, राजा ने उस हिरन की गर्दन को पकड़ा। And the stag climb onto the level of ground, cried the king to safety. तो वो जो राजा बचाओ बचाओ करके चिल्ला रहा था, उस राजा को उसी हिरन ने बचाया जिस हिरन के पीछे वो राजा तलवार लेके उसे मारने के लिए दौड़ रहा था। देखिए कितना ऑनेस्ट था वो हिरन, कितना ईमानदार था, इसलिए उसका नाम है the noble stag. ओके, आइए पढ़ते आगे। The king thank to noble stag again and again and ask him to return with his him to Banaras. उस राजा ने उस हिरन का बहुत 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 शुक्रिया अदा किया, बहुत थैंक्स किया और उसने कहा कि तुम मेरे साथ बनारस चलो। Where he could have anything and everything he wanted. तुम मेरे साथ बनारस चलो, तुम्हें जो चाहिए खाने पीने के लिए, रहने के लिए कोई कमी नहीं होगी, तुम जो चाहे वो तुम्हें हम वहां पर देंगे। But the stag did not want anything in return for his help. तो हिरन ने जो राजा की हेल्प की थी, उस हेल्प के बदले हिरन को कुछ नहीं चाहिए था, स्टैग को कुछ भी नहीं चाहिए था। He just request the king to rule wisely and well and be kind to animal. उस हिरन ने राजा से एक रिक्वेस्ट की कि एक ऐसा नियम बनाओ कि इस जंगल में किसी भी एनिमल पर कोई शिकार नहीं होगा, कोई हंटिंग नहीं होगी और सब जानवरों से प्यार करेंगे, एनिमलों से प्यार करेंगे, उनके लिए दयालु रहेंगे, काइंडफुल रहेंगे। Then the noble stag disappear, और उसके बाद वो नोबल स्टैग वहां से दूर चला गया, गायब हो गया, वहां से हट गया। ओके, इनटू द फॉरेस्ट, जंगल में कहीं वो चला गया। King Brahmadatta then vowed not to hunt और हर्ट एनी एनिमल। उसके बाद उस राजा ब्रह्मदत्त ने क्या किया, एक वोव्ड किया, V O W E D, vowed यानी प्रॉमिस करना होता है। उसने प्रॉमिस किया कि अब ना तो वो कभी किसी एनिमल को हर्ट करेगा ना हंट करेगा, किसी एनिमल को नहीं मारेगा और ना ही किसी किसी व्यक्ति को किसी एनिमल को मारने देगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये था बहुत ही प्यारा लेसन, बहुत ही प्यारी कहानी। आई होप दैट ये कहानी जरूर बच्चों आपको पसंद आई होगी, एक नोबल स्टैग की। अब आपको समझ में आया होगा कि इसमें उसे नोबल स्टैग क्यों कहा गया। सॉरी स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो लेसन का नाम है वो लेसन नंबर अभी भी 31 रोबोस्टिक ही दिखा रहा है, इसे हमने चेंज नहीं किया है तो इसे हम चेंज कर देते हैं। ओके, पहले हाँ, तो लेसन का नाम चेंज हो गया है। ओके, आई होप दैट ये स्टोरी आपको जरूर पसंद आई होगी और ऐसी स्टोरी आप अपने फ्रेंड्स को जरूर सुनाना पसंद करोगे। Okay, now let's move to the question answer session. आइए उसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। ओके, क्वेश्चन आंसर्स इसके काफी अच्छे हैं और ये हमने यहाँ पर लिख कर रखे हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, टेक दिस स्नैपशॉट, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद फिर हम इसे आपको एक्सप्लेन कर देंगे। ओके, ये बड़े अक्षरों में लिखा है, ये तो आपको दिख रहा होगा, जो नहीं दिख रहा है उसे और पास में लेके आ जाते हैं। देखिए यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। ओके, और ये पूरा स्क्रीनशॉट है। ओके, उसके बाद आइए क्वेश्चन आंसर्स पे बढ़ते हैं। क्या है क्वेश्चन आंसर्स में देखिए, what did the king tell his courtiers? Courtier, राजा ने अपने कोर्टियर्स को क्या बताया? राजा ने अपने कोर्टियर्स को क्या बताया था कि एक भी हिरन भागना नहीं चाहिए, है ना। So the king told to the courtiers that if any allow even a single deer to escape, अगर आपने किसी भी एक भी हिरन को अगर यहाँ से जिंदा भागने दिया, he would severely punish them, तो मैं आपको पनिश करूँगा, ये राजा ने कहा। Was the stag hurt by king's arrow? King's arrow, क्या स्टैग, क्या, अ, राजा के तीर से वो हिरन घायल हो गया? The stag was not hurt by the king's arrow. जो स्टैग था वो राजा के किंग, मतलब जो स्टैग था वो किंग के एरो से हर्ट नहीं हुआ। How did stag escape? Stag कैसे वहाँ से भाग गया? तो the stag was extremely good at dodging arrow. Stag, stag जो था, स्टैग जो था वो एरो को चुकाते हुए भागना, उसके ऊपर से रोल ओवर करके भागना उसे बहुत आसानी से आता था। So he pretended to roll over and jump up and run once the danger he pass, had pass. तो वो क्या किया उसने, हिरन ने दौड़ते हुए उस तीर के ऊपर से रोल ओवर करते हुए वहाँ से वो निकल गया और उसने वहाँ से खुद की जान बचाई। Why did king set off into the forest? Raja forest के अंदर क्यों भागा? The king set off into the forest to catch the stag. वो हिरन को पकड़ने के लिए जंगल के अंदर उसने वो भागना शुरू किया, दौड़ना शुरू किया। Why did the stag return? Stag वापस क्यों आया? The stag understood that the king had perhaps fallen into the pit, so he returned. तो स्टैग को समझ में आया कि राजा मेरे पीछे नहीं आ रहा है, मतलब शायद, परहैप्स का मतलब होता है शायद, मे बी, शायद वो उस कीचड़ में गिर गया होगा, तो उसे देखने के लिए वो वापस आया। ओके, उसके बाद ये जो एफ है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये इसका आंसर है और थोड़ा बड़ा है। तो क्या है इसका answer? How did the stag save the king's life? Stag ने राजा की लाइफ कैसे बचाई? The stag save king's life by catching a huge rock with his hind legs and lowering himself into the pit. जो हिरण था उसने अपने पीछे वाले पैरों से पत्थर को पकड़ के रखा और अपनी बॉडी उसने उस कीचड़ के अंदर डाल दी। उस, उस गर, जो हिरण था उसकी गर्दन को राजा ने अपने हाथों से पकड़ा और हिरण ने उस राजा को बाहर निकाला। The king caught hold of his neck and the stag climb out into the level ground, carried the kings to safety. What did the stage stag tell the king? Stag ने किंग से क्या कहा? इसका आंसर आपको लिखना है। क्या कहा मैं बता दूँ?
किंग्स ने कहा, राजा ने कहा, नहीं, जो स्टैग है उसने रिक्वेस्ट किया किंग से कि please make a rule for not hunting the animal and be kindful for the animal, ऐसा रिक्वेस्ट किया। ये इसका आंसर होगा। ओके, लेसन के लास्ट में है इसका आंसर, वहां से देख के लिख लीजिए। Why is the stag called the noble stag? इस स्टैग को नोबल स्टैग क्यों कहा जाता है? इसका आंसर आप खुद लिखिए, मैं इसका आंसर नहीं बताने वाला हूं। इसका आंसर पूरी कहानी का जो सार है वही इसका आंसर है। ओके, इस कहानी में हमने लास्ट में जो सीखा है वो इसका आंसर है, क्यों इसे स्टैग कहते हैं। उसके बाद अब यहां पर क्या करना है बच्चों, यहां पर तो हमने शॉर्ट में लिख दिया, पर आपको शॉर्ट में नहीं लिखना है। The king was extremely fond of hunting, तो इसे आप आंसर में कैसे लिखेंगे? The king was extremely fond of shooting, मतलब इस हंट, यहां पर जो बॉक्स के अंदर जो वर्ड है उसके बदले दूसरा वर्ड लिखना है, बाकी सेंटेंस जैसा का वैसा। ओके, इसमें भी ऐसे लिखेंगे, the huge forest was filled with deer, so the huge forest was filled with stag. The okay, answer में ऐसा लिखेंगे, इसमें भी ऐसा लिखेंगे, the stag come upon a pit, he told the king not to panic. Worry मतलब चिंता करना, पैनिक मतलब भी डरना या चिंता करना। The noble stag disappear into the forest, क्या लिखेंगे? The noble stag vanish into the forest. Disappear मतलब गायब हो जाना, वैनिश यानी भी गायब होना। ओके, उसके बाद इसे जैसे कि वैसा आपको अपने बुक में लिखना है। तो ये है, ये जो है ये आपको अपने बुक में लिखना है और इसे पढ़ना है। One king many king, one bush many bushes, one city many cities, one horse many horses, one arrow many arrows, one leaf many leaves, one child many childrens, one foot many feet, but one deer many deer, one sheep many sheep. यहां पर देखिए क्या हो रहा है, किंग का हो रहा है किंग्स, बुश का हो रहा है बुशेस, सिटी का हो रहा है सिटीज, ध्यान में आ रहा है, हॉर्स का हो रहा है हॉर्सेस, एरो का एरोज, लीफ का लीव्स, चाइल्ड का चिल्ड्रन और फुट का होता है फीट, पर डियर का डियर ही रहेगा और शीप का शीप ही रहेगा। ओके, तो ऐसे आपको और पेयर्स ढूंढने हैं जिसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं, जो आपको खुद से करने होंगे। Okay, so I hope that ये लेसन आपको पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा और इसके क्वेश्चन आंसर्स भी आपको समझ में आ गए होंगे। तो स्टूडेंट्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए स्टूडेंट हमारे चैनल को। और आपको सच में लगता है कि मेरे वीडियोस आपको जरूर पसंद आते हैं और आपके फ्रेंड्स के भी, अ, को भी हेल्प कर सकते हैं, दूसरे आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपके क्लासमेट्स हैं, उन्हें भी हेल्प कर सकते हैं। तो इन वीडियोस को उन तक पहुंचाने की जरूर कोशिश कीजिए। क्या करना होगा आपको, बस इसके लिंक कॉपी करके व्हाट्सएप में पेस्ट करके उन्हें भेज दीजिए, ये वीडियो उन तक चला जाएगा। ओके, और उनका, उनकी हेल्प हो जाएगी आपकी वजह से। तो हेल्प करना बहुत अच्छी बात है, तो मुझे पूरा भरोसा है आप जरूर हेल्प करेंगे, मेरी भी और उनके भी। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.